हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Dynamic Tutorial पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर आपके लिए UP board से Class 10th English के प्रोज सेक्शन से first chapter The Enchanted Pool के सेकंड पार्ट को लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आइए डायरेक्ट देखते हैं। पिछले पार्ट में हमने पढ़ाया था कि by the study of which science does man become wise, किस प्रकार के विज्ञान के अध्ययन से मनुष्य जो है विद्वान हो सकता है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया था कि not by studying any shastra, यानी जब यश यक्ष ने पूछा कि किस प्रकार के विज्ञान के अध्ययन से कोई व्यक्ति विद्वान हो सकता है, तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया not by studying any shastra, किसी शास्त्र के अध्ययन से कोई व्यक्ति विद्वान नहीं हो सकता। Does not man become wise, यानी कोई व्यक्ति विद्वान नहीं होता, किसी शास्त्र के अध्ययन से कोई व्यक्ति विद्वान नहीं होता। It is by association with good great with the great in wisdom that he gets wisdom. कह रहा है कि it is by association यानी संगत के प्रभाव से, विद द ग्रेट यानी ग्रेट इन विजडम, जो व्यक्ति विद्वानों के संगत के प्रभाव से, महान लोगों के संगत में जो रहता है वही जो है he that he gets wisdom, वही व्यक्ति जो है महान हो सकता है, बुद्धिमान हो सकता है। यानी जो व्यक्ति विद्वान लोगों के संगत में रहेगा वही व्यक्ति विद्वान हो पाएगा, न कि किसी शास्त्र के अध्ययन से कोई व्यक्ति विद्वान हो पाएगा। आगे यक्ष ने फिर जो है युधिष्ठिर से पूछा, यक्ष आस्ट फिर पूछे what is swifter than the wind, हवा से तेज क्या है। तो युधिष्ठिर ने जवाब दिया माइंड, यानी कि मन, यानी मन की जो गति है वो हवा की गति से तेज है। तो फिर जो यक्ष ने प्रश्न किया what is more faded than a dried straw, यानी एक सूखी घास से भी फीका या फिर जो है उदास कौन सी वस्तु है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया ए सारो स्ट्राइकन हार्ट, यानी दुख में डूबा हुआ हृदय जो है सूखी घास से भी ज़्यादा उदास होता है। फिर यक्ष ने प्रश्न किया what befriends a traveller, यात्रा में मनुष्य का दोस्त जो है क्या है? तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया लर्निंग, यानी शिक्षा। यानी शिक्षा हमारी यात्रा में जो है हमारा मित्र होता है। तो फिर आगे पूछे कि who is the friends of one who stay at home, यानी उस व्यक्ति का दोस्त कौन होता है जो घर पे रहता है, यानी घर पे रहने वाले व्यक्ति का मित्र कौन होता है? तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया कि वाइफ, यानी जो मनुष्य घर पे रहता है उसका मित्र उसकी पत्नी होती है। तो फिर आगे यक्ष ने पूछा कि who accompanies in a man in death, यानी मृत्यु के बाद व्यक्ति का साथ देने वाला कौन होता है? तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया कि धर्म, the that alone accompanies the soul in its solitary journey after death, यानी धर्म ही एक ऐसी चीज़ है, ऐसी वस्तु है जो एलोन एकम्पनीज अकेले साथ देती है द सोल यानी आत्मा का इन इट्स सॉलिटरी जर्नी एकांत यात्रा में आफ्टर डेथ मृत्यु के पश्चात, यानी मरने के बाद जब व्यक्ति मरता है उसके बाद जब आत्मा की एकांत यात्रा होती है तो उस यात्रा में धर्म ही एक ऐसी वस्तु है जो उस आत्मा की साथ देती है। तो आगे यक्ष ने पूछा which is the biggest vessel, यानी सबसे बड़ा पात्र क्या है, बर्तन, विसल मैंने पात्र होता है या बर्तन होता है या फिर जो है टैंक होता है। तो कह रहा है कि सबसे बड़ा पात्र क्या है? तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया द अर्थ, यानी पृथ्वी इस संसार में सबसे बड़ा जो है पात्र है। Which contains all within itself, जो अपने आप में सबको कंटेंस मीन्स समाहित किए हुए हुआ। It is the is the greatest vessel, इसलिए पृथ्वी जो है सबसे बड़ा जो है पात्र है। तो व्हाट इज हैप्पीनेस, सुख क्या है? यक्ष ने पूछा कि सुख क्या है? Happiness is the result of good conduct. तो युधिष्ठिर ने जवाब दिया कि happiness is the result of good conduct, सुख जो है वो अच्छे व्यवहार का परिणाम है। गुड कंडक्ट यानी अच्छे व्यवहार का रिजल्ट यानी परिणाम है, वो क्या है? सुख, यानी सुख जो है अच्छे व्यवहार का परिणाम है। तो फिर आगे यक्ष ने पूछा कि what is that by giving up which man become loved by all, वो कौन सी चीज़ है बाय गिविंग अप जिसका त्याग करने के पश्चात which man कोई भी व्यक्ति जो है बिकम्स मीन हो जाता है लव्ड बाय ऑल, सबका प्रिय हो जाता है। यानी वो कौन सी वस्तु है जिसका त्याग करने के बाद मनुष्य सबका प्रिय हो जाता है? तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया प्राइड, यानी कि घमंड। For if man gives up being proud, यानी मनुष्य अगर घमंडी होना छोड़ दे तो he will be loved by all, तो वो सबका प्रिय हो जाएगा, यानी सब लोग उससे प्रेम करने लगेंगे। आगे यक्ष ने पूछा कि what is the loss which yield joy and not sorrow, वह कौन सी हानि है विच यील्ड जो जगह ले लेता है, जॉय मैंने खुशी का, नॉट सॉरो, यानी वह कौन सी वस्तु है जिसका नुकसान होने के बाद मनुष्य को दुख होने के बजाय सुखी अनुभव होता है, सुख का अनुभव होता है। यानी वह कौन सी चीज़ है जिसका नुकसान होने के बाद, जिसको खो देने के बाद मनुष्य दुखी होने के बजाय सुख का अनुभव करने लगता है। तो युधिष्ठिर ने जवाब दिया कि anger, if we give up being angry we will no longer he subject to sorrow. तो कह रहा है कि गुस्सा, यानी if we give up being angry, यानी हम गुस्सा होना यानी नाराज होना छोड़ दें, यानी गुस्सा को त्याग कर दें, तो वी विल नो लॉन्गर, तो हम लंबे समय तक सब्जेक्ट टू सॉरो यानी दुख में नहीं रह सकते। यानी यदि हम गुस्सा होना छोड़ दें तो हम दुख होने के बजाय सुखी होने का अनुभव करेंगे। फिर आगे यक्ष ने पूछा what is that by giving up which a man become rich, वह कौन सी वस्तु है जिसका त्याग करने के पश्चात एक व्यक्ति जो है धनी महसूस करता है, यानी धनी हो जाता है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया डिजायर, यानी कि इच्छा। If a man give up being greedy, यदि एक व्यक्ति लालच को जो है त्याग दे, लालची होना, लालची होने का मैंने त्याग कर दे, ही विल बिकम वेल्दी, तो वो अवश्य ही धनी हो जाएगा। फिर आगे कहते हैं, आगे जो है यक्ष पूछते हैं कि what makes one real Brahmin, वह कौन सी वस्तु है जिससे कोई व्यक्ति जो है वास्तविक रूप से ब्राह्मण हो जाएगा। यानी वह कौन सी वस्तु है जो एक व्यक्ति को ब्राह्मण, वास्तव में ब्राह्मण बनाता है। It is birth, is it birth, क्या वह जन्म से ब्राह्मण होता है, गुड कंडक्ट या फिर अच्छे आचरण से ब्राह्मण होता है, आर लर्निंग या फिर शिक्षा से ब्राह्मण होता है। आंसर डेसिसिवली, यानी सोच समझकर जवाब दीजिए कि कोई भी व्यक्ति कैसे ब्राह्मण हो सकता है। क्या वह जो है जन्म से ब्राह्मण हो सकता है, या फिर अच्छे आचरण से ब्राह्मण हो सकता है, या फिर शिक्षा से वो ब्राह्मण हो सकता है।
तो युधिष्ठिर ने जो है उत्तर दिया, क्या दिया कि birth and learning do not make one a Brahmin, यानी जन्म और शिक्षा से कोई व्यक्ति ब्राह्मण नहीं हो सकता, यानी जन्म और शिक्षा किसी व्यक्ति को ब्राह्मण नहीं बना सकता, नहीं बना, बना, बना पाएगा। गुड कंडक्ट एलोन डज, और अकेले जो है उस व्यक्ति को अच्छे आचरण के द्वारा जो है वो ब्राह्मण हो जा, हो जाएगा। However learned a person may be, कभी कभी कोई व्यक्ति जो है शिक्षित हो जाता है, शिक्षित हो सकता है, he will not be a Brahmin, लेकिन वो ब्राह्मण नहीं हो सकता है। कह रहा है कभी कभी कोई व्यक्ति जो है शिक्षित हो सकता है लेकिन वो ब्राह्मण नहीं हो पाएगा। Without giving up bad habits, यानी बिना बुरे आचरण का त्याग किए वह जो है ब्राह्मण नहीं हो पाएगा। इवन दो, यहाँ तक कि he may be learned in the four Vedas, यहाँ तक कि यदि कोई व्यक्ति चारों वेदों का अध्ययन कर ले, a man of bad conducts falls to a lower class, तो बुरे आचरण वाला व्यक्ति जो है शूद्र से भी निम्न क्लास का, निम्न श्रेणी का व्यक्ति, यानी चार वर्णों में हमारे जो है कास्ट को बांटा गया है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चारों में शूद्र सबसे निम्न जोनी के होते हैं। तो कह रहा है कि अगर कोई व्यक्ति जो है चारों वेदों का अध्ययन कर ले और उसके बाद भी वह अगर बुरे आचरण वाला व्यक्ति है तो वो निम्न श्रेणी का, यानी शूद्र से भी निम्न श्रेणी का जाना जाएगा। कह रहा है what is the greatest wonder in the world, फिर यक्ष ने पूछा कि इस संसार में सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है, यानी इस संसार का सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, एवरी डे मैन सी, प्रत्येक दिन लोग देखते हैं, यानी लोगों के द्वारा देखा जाता है कि creatures depart to Yama kingdom, कि प्राणी जो है डिपार्ट मीन्स यात्रा करते हैं, टू यम्स किंगडम, यम के राज्य में, यानी यमलोक की यात्रा करते हैं। एंड येट दोज, और फिर भी वो लोग, who remain want to live forever, और फिर भी वे लोग जो देखते हैं कि प्रत्येक दिन प्राणी यमलोक की यात्रा करते हैं, फिर भी वो लोग जो है लिव फॉर एवर, हमेशा जीवित रहने की इच्छा रखते हैं। This truly is the greatest wonder, और यही सच्चाई जो है इस संसार का सबसे बड़ा आश्चर्य है। सब लोग जानते हैं कि मरना है, फिर भी जो है वो लंबे समय तक जीने की आशा, आशा रखते हैं।
Thus the Yaksha put many question, इस प्रकार से यक्ष ने बहुत सारे प्रश्न किए। And Yudhishthira answered them all, और युधिष्ठिर ने इन सभी प्रश्नों का उत्तर दिया। इन द एंड, और अंत में द यश यक्ष आस्क्ड, और अंत में यक्ष ने पूछा, ओ किंग, हे राजन, one of your dead brother can now be revived. यक्ष ने कहा अंत में कि हे राजन, अब तुम्हारा एक भाई जो है रिवाइव्ड मैंने पुनर्जीवित हो सकता है, कोई एक भाई तुम्हारा जो है जीवित हो सकता है। Who do you want to come back to life, तुम किसे चाहते हो कि वो जो है पुनर्जीवित हो, जीवन में वापस आए, वह कौन है जिसे तुम चाहते हो कि वह पुनर्जीवित हो। It took Yudhishthira a moment to think, यह जो है सोचने में युधिष्ठिर को एक क्षण लगा, इस चीज़ को सोचने में युधिष्ठिर को सिर्फ एक क्षण लगा। एंड then he wished, और फिर उन्होंने इच्छा जाहिर किया कि द क्लाउड कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स यानी मेघ वर्ण वाला, क्लाउड कॉम्प्लेक्सन यानी मेघ वर्ण वाला, लोटस आइड कमल नयन वाला, ब्रॉड चेस्ट यानी चौड़ी छाती वाला, एंड लॉन्ग आर्मेड नकुल और लंबी भुजाओं वाला Nakul, lying like a fallen ebony tree, जो ज-, एक इबोनी नामक जंगली पेड़ के समान गिरा हुआ था, पड़ा हुआ था जमीन पर, माइट एराइज, वो जो है पुनर्जीवित हो जाए। फिर आगे देखते हैं कि the Yaksha was pleased at this and ask Yudhishthira, इस बात पर यक्ष जो है खुश हुए और दिस एंड आस्क युधिष्ठिर, और फिर युधिष्ठिर से उन्होंने कहा, यक्ष ने इस बात पर खुश हुआ और, अ, जो है खुश होने के बाद युधिष्ठिर से कहे, क्या कहे कि why did you choose Nakul, तुमने नकुल को ही क्यों चुना, in preference of to Bhim, Bhim के बदले में, यानी भीम से तुम ज़्यादा प्रेम करते हो, भीम के सिवा, भीम के अपेक्षा तुमने जो है नकुल को ही क्यों चुना। प्रीफर मतलब होता है ज़्यादा पसंद करना, यानी भीम के अपेक्षा तुमने नकुल को ही क्यों चुना। Who has the strength of sixteen thousand elephant, जो सोलह हजार हाथियों का ताकत रखता है, यानी भीम के अपेक्षा तुमने नकुल को ही क्यों चुना जो भीम सोलह हजार हाथियों का ताकत रखता है। I have heard, और मैंने यहाँ तक सुना है कि Bhim is most dear to you, कि भीम तुम्हारा सबसे बड़ा प्रिय है। एंड why not Arjun, और अर्जुन को क्यों नहीं चुने? हुज स्ट्रेंथ इन आर्म, जिनके भुजाओं के ताकत से ताकत, जिनकी भुजाओं की ताकत ही इज योर प्रोटेक्शन, तुम्हारा जो है रक्षा कवच है, जिनकी भुजाओं की ताकत ही तुम्हारी रक्षा कवच है। Tell me why you choose Nakul rather than either of these two. तो tell me why you choose, आप मुझे बताओ कि आपने क्यों चुना नकुल को rather than either of these two, इन दोनों के चुनाव, इन दोनों में से किसी एक को चुनने के बजाय आपने नकुल को ही क्यों चुना? युधिष्ठिर रिप्लाइड, युधिष्ठिर ने जवाब दिया, ओ यक्ष, हे यक्ष, Dharma is the only shield of man, धर्म ही एकमात्र जो है कवच होता है मनुष्य का। एंड not Bhim और अर्जुन, न कि भीम और Arjun. If dharma is given up, यदि धर्म को त्याग दिया जाए, मैन विल बी रुइंड, तो मनुष्य बर्बाद हो जाएगा। Kunti and Madri were two wives of my father, Kunti और माद्री मेरे पिता की दो पत्नियां हैं। कुंती और माद्री मेरे पिता की दो पत्नियां थीं। I am alive a son of Kunti, Kunti के पुत्र के रूप में I am alive, मैं जीवित हूँ। And so she is not completely bereaved, और इसलिए वह पूर्ण रूप से वंचित नहीं है, यानी उसका एक पुत्र जीवित है तो वह पूर्ण रूप से पुत्र से वंचित नहीं है। In order that the scale of justice may be even, और यहाँ तक कि न्याय की तुला भी, और यहाँ तक कि न्याय की तुला का आदेश भी यही है, यानी न्याय के हिसाब से भी यही है। I ask that Madri son, मैंने माद्री के पुत्र को चुना, मैंने माद्री के पुत्र को कहा, नकुल में रिवाइव, कि नकुल पुनर्जीवित हो। The Yaksha was most pleased, यक्ष बहुत ज़्यादा जो है प्रसन्न हुए, विथ युधिष्ठिर इम्पार्टियलिटी, युधिष्ठिर के इस उदारता से यक्ष जो है बहुत प्रसन्न हुए। एंड ग्रांटेड, और फिर उनको जो है निश्चय किए, ग्रांटेड माने उसको जो है गारंटी दिए, that all his brothers would come back to life, कि उनके सभी भाई जो है पुनर्जीवित हो जाएंगे, यानी दोबारा जीवन में आ जाएंगे। It was यम, यह जो है यम थे, द लॉर्ड ऑफ डेथ, मृत्यु के देवता यम थे।
Who had taken the form of yaksha, जो यक्ष के भेष को धारण किए हुए थे, सो that ताकि ही माइट सी युधिष्ठिर, वह जो है युधिष्ठिर से मिल सके एंड टेस्ट हिम, और उनकी परीक्षा ले सके। ही इम्प्रेस्ड युधिष्ठिर, वह युधिष्ठिर से बहुत ज़्यादा जो है प्रभावित हुए एंड ब्लेस्ड हिम, और उसको जो है आशीर्वाद दिए, उनको जो है वरदान दिए। देन ही डिसअपियर्ड, और उसके बाद से वो जो है गायब हो गए, अर्थात अदृश्य हो गए। जो है इस तरह से यह लेसन जो है समाप्त हुआ। और आप अभी तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो फिर से जो है कह रहे हैं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आगे आने वाला वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.